हेलो दोस्तों, टी टाइम हो या स्नैक टाइम, कुछ नया खाने का मन करता है तो चलिए बनाते हैं Cone Samosa. यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच सरसों का तेल, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो जाने पर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, एक चम्मच खड़ा धनिया और इसे हम भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम दो से तीन हरी मिर्ची, ये ज़्यादा तीखी नहीं है, और आधा कप मटर, ये फ्रेश मटर है, अगर ना हो तो आप फ्रोज़न मटर का यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच आमचूर और इसे एक दो मिनट हम ऐसे भून लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम चार उबले हुए आलू और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। अब गैस ऑफ कर देंगे और डालेंगे हरा धनिया और फिलिंग को रख देंगे साइड में। अब चलते हैं डो की तैयारी करने। मैंने यहाँ लिया है दो कप मैदा, इसमें आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे और थोड़ा सा नमक। याद रहे कि नमक हम पहले से ही फिलिंग में डाल चुके हैं, इसलिए आटे में ज़्यादा नमक नहीं डालना है। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम ऑयल। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है छः से आठ चम्मच। अगर आपको लगता है कि मोवन कम है तो आप उसमें एक दो चम्मच और ऐड कर सकते हैं। बस इस तरह से मुट्ठी बननी चाहिए। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो तैयार कर लेंगे। इसका डो ना ज़्यादा टाइट ना ज़्यादा लूज़ होना चाहिए। इसे अच्छे से हम गूँथ लेंगे और आप देख सकते हैं डो तैयार हो चुका है। ये ना ज़्यादा ना टाइट है ना ज़्यादा लूज़ है। अब इसके इक्वल साइज़ के पेड़े बना लेंगे। अब इस पेड़े को रोटी की शेप में हम बेल लेंगे। ये ना ज़्यादा मोटी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली। और उधर साइड पर तब तक हम तवा गर्म होने के लिए रख देंगे। तवा गर्म हो गया है, इस पर हम इसे डालेंगे। इसे ज़्यादा नहीं सेकना है, सिर्फ एक दो सेकंड के लिए दोनों तरफ से सेकेंगे। जैसा आप देख रहे हैं, ज़्यादा सेकने पर ये हार्ड हो जाएगी, इसके कॉर्न नहीं बन पाएंगे। बस इतना ही। सारी रोटियां हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। अब सभी रोटियों को हम फोर इक्वल साइज़ में कट कर लेंगे इस तरह से। अब इसके कॉर्न बनाना स्टार्ट करते हैं हम। मैंने पहले से ही आटे को घोलकर गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया था, उसी से मैंने इसको चिपकाया है। अब इसमें भरेंगे हम फिलिंग। फिलिंग अच्छे से भरनी है हमें और इसे इसी तरह से पकड़ना है, नहीं तो कॉर्न खुल जाएगा। अब उंगली से दबाकर फिलिंग को बराबर कर देंगे इस तरह से और इसे मैदे के घोल में हम डिप कर देंगे। ऐसा करने से कॉर्न को फ्राई करते टाइम आलू बाहर नहीं निकलेंगे। सभी कॉर्न हम इसी प्रकार से तैयार कर लेंगे। अब इन कॉर्न्स को हम मीडियम हॉट ऑयल में गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे।
इन कॉर्न्स को करछी की सहायता से इस तरह से हम घुमाते रहेंगे और चारों तरफ से गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। जब बच्चों को कोई नई तरीके से डिश बनाकर देते हैं तो उन्हें भी बहुत खाने में अच्छी लगती है। सारे कॉर्न्स गोल्डन फ्राई हो चुके हैं, अब इन्हें करते हैं प्लेट आउट। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।